आपने हरे मटर से पूड़ियाँ, पराठे तो बहुत कई बार खाए होंगे और मटर की सब्ज़ी भी कई बार बना के खाई होगी, लेकिन हरे मटर से आपने नान बनाकर बिल्कुल नहीं खाई होगी। तो आज हम वही रेसिपी लेकर के आए हैं और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी बनाना। तो हमने लिया है एक पैन और उसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल। बहुत ही टेस्टी आज की रेसिपी होगी, तो पूरा वीडियो वॉच करें। इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग, चुटकी भर लगभग हमने हींग ली है, थोड़ी सी सौंफ आधी चम्मच, आधी चम्मच के करीब जीरा और थोड़ा सा खड़ा साबुत धनिया। इसको हमने थोड़ा सा क्रैश कर लिया है और उसी में ली थी थोड़ी सी काली मिर्च, लगभग दो से तीन। अब ऐड कर देंगे एक कटोरी लगभग मटर, हरी मटर ली है, एकदम फ्रेश ताज़ा मटर है। तो इसको हम देखिए कवर कर लेंगे क्योंकि ये धुली हुई है, तो इसमें क्या होगा, थोड़े से तेल के छींटे पड़ते हैं, तो इसलिए हमने थोड़ा सा इसको कवर करके इसको ऐड कर दिया है क्योंकि काफ़ी उछलती है हरी मटर जब हम डालते हैं ऑयल में, तो इसमें को थोड़ा सा कवर करके ही करें। तो देखिए बढ़िया से हमारी मटर, ये हमने लगभग एक कटोरी ली है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं मात्रा। तो इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अनुसार नमक। आप चाहें तो इसको उबाल भी सकते हैं, बिना उबाले आप उबाल के बना सकते हैं या फिर इस तरीके से भी तैयार कर सकते हैं। तो बस बहुत ही जल्दी पक के तैयार हो जाएगी मटर, क्योंकि दो से तीन मिनट ही लगेंगे इसको पकने में, कवर करके पकाएंगे तो बहुत जल्दी पक जाएगी। तो हमने देखिए कवर करके छोड़ दी थी, तो हमारी मटर जो है देखिए एकदम से सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब इसमें कुछ हम मसाले ऐड कर देंगे क्योंकि बहुत जल्दी सॉफ्ट आ रही है मटर तो बहुत जल्दी पक जाती है। तो इसमें मसाले ऐड करेंगे, हल्दी पाउडर आधी चम्मच, मिर्ची पाउडर आधी चम्मच, टेस्ट के अनुसार ले मिर्ची आप कैसा खाते हैं, और धनिया पाउडर एक चम्मच, और गरम मसाला हमने दो चम्मच लिया है, थोड़ा सा बढ़िया टेस्ट आएगा तो हमने दो चम्मच के करीब गरम मसाला लिया है। और अच्छे से मसालों को मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है, जिससे मसाले जो हैं जले ना, क्योंकि सूखे मसाले हमने ऐसे ही ऐड किए हैं और अगर हाई फ्लेम रहेगा तो मसाले जलने लगेंगे। और सबसे बाद में ऐड किया है हमने धनिया। धनिया से क्या होगा कि बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा और खुशबू भी आएगी। तो देखिए अच्छे से हमारी मटर एकदम सॉफ्ट हो चुकी है, पक चुकी है हंड्रेड परसेंट। तो इसको हमने लिया है पोटैटो मैशर, जो हम तो बढ़िया से इसको मैश कर देंगे देखिए इस तरीके से, और बिल्कुल बढ़िया मैश हो जाएगी, बिल्कुल देर नहीं लगेगी। इसको आपको उबालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अगर इस तरीके से बना रहे हैं तो आप इस तरीके से बहुत जल्दी बना के तैयार कर सकते हैं। तीन मिनट में लगभग आपकी ये मटर तैयार हो जाएगी। और देखिए अच्छी तरीके से हमारी जो मटर है मैश हो चुकी है, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। इसको रखेंगे ठंडा होने के लिए। अब लिया है हमने एक परात में एक कटोरी गेहूं का आटा। आप चाहें तो गेहूं के आटे के अलावा आप मैदा भी ले सकते हैं। इसमें डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक, और इसमें लिया है लगभग दो पिंच हमने बेकिंग पाउडर लिया है, दो पिंच और दो पिंच ही लिया है बेकिंग सोडा। आप थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, मात्रा के हिसाब से ही डालें, टू पिंच था और इसमें हमने डाला है दो चम्मच के करीब घी। तो इसको हमने गर्म कर लिया है क्योंकि विंटर का सीज़न है और घी थोड़ा सा पिघलाना पड़ता है, गर्म करना पड़ता है, तभी वो सही होता है। तो अब हमने लिया है लगभग एक कटोरी दही, फ्रेश दही है, ताज़ा है और इसमें थोड़ा सा पानी नहीं है, थिक है तो इसमें हमने मात्रा कम की है और अगर पानी है उसमें थोड़ा सा तो आप थोड़ी सी मात्रा ज़्यादा ले लें। तो बस देखिए थोड़ा थोड़ा पानी करके हम डालेंगे और बढ़िया से इसका डो लगा लेंगे। और देखिए डो लग चुका है तो इसको हम कवर करके छोड़ देंगे लगभग फाइव मिनट के लिए, जिससे हमारा जो डो है एकदम परफेक्ट फूल जाए। तो पाँच मिनट हो चुके हैं और देखिए हमारा जो आटा है एकदम बढ़िया से फूल चुका है। देखिए कितना बढ़िया हो चुका है, एकदम बढ़िया, इतनी बढ़िया इससे नान बनेंगी आपकी कि आपको बहुत पसंद आएँगी। आप मार्केट या बाहर जाके खाते हैं तो आप बिल्कुल नहीं खाएँगे इस तरीके से बाहर जाके, घर पे ही खाना पसंद करेंगे बना के, क्योंकि बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इस तरीके से आप बनाएँगे तो जिस तरीके से हम जैसे आलू का पराठा या मटर का पराठा बनाते हैं, फिलिंग भरते हैं, उसी तरीके से हमें इसमें भी फिलिंग भर लेनी है। यानी कि जो मटर बना के हमने तैयार की है उसको ठंडी हो चुकी है तो उसी को हम इस तरीके से भर लेंगे, जिस तरीके से हम आलूओं को भरते हैं और अच्छे से कवर कर लेंगे। देखिए इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से हमें एकदम कवर कर लेना है। तो देखिए फटाफट से बन के तैयार हो जाएगी आपकी नान। तो बस जिस तरीके से हम बेलते हैं, हमने थोड़ा सा डो ज़्यादा लिया है, थोड़ी सी हम बड़ी बनाएंगे, रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी सी ज़्यादा। तो जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं बेल के, उसी तरीके से आपको बेल लेना है, जैसे आप पराठा बेलते हैं बस उसी तरीके से। तो देखिए हमने बेल ली है और बढ़िया हमारी थोड़ा सा शेप हमने लंबा रखा है इसका, आप गोल भी बना सकते हैं। इसमें थोड़ा सा हम धनिया डालेंगे और थोड़े से तिल डालेंगे। आपको अगर पसंद है तिल तो आप ऐड कर सकते हैं इसमें, और थोड़ा सा ऊपर से बेल देंगे जिससे वो चिपक जाएंगे अच्छे तरीके से। और देखिए बढ़िया से चिपक चुके हैं और हमारी जो नान है एकदम बढ़िया से तैयार हो चुकी है। तो बस हमने तवा गरम करने के लिए रख दिया है। अब इसके पीछे जो है हम लगाएंगे पानी, जिससे क्या होगा कि जो चिपक जाएगी तवे पे अच्छे से। तो हम इसके पीछे थोड़ा सा पानी लगा देंगे अच्छे से, इससे क्या होगा वो निकलेगी नहीं और थोड़ी देर चिपकी रहेगी। और देखिए तवा एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है, पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तो बस देखिए हमने बढ़िया से डाल दिया है। और आप इसको जब भी बनाएं तो आप लोहे के तवे पे ही बनाएं। और देखिए हमारी अच्छी हो चुकी है, पीछे से थोड़ी सी फूलने लगी। तो बस आप इसको लो फ्लेम कर लीजिए गैस का, हाई फ्लेम पर नहीं सेकना है। और इस तरीके से घुमा घुमा के आपको सेक लेनी है। बहुत बढ़िया सेक के तैयार होगी। देखिए कितनी बढ़िया हमारी जो नान है वो सिक चुकी है, दोनों तरफ से बढ़िया सिक चुकी है। देखिए कितनी बढ़िया एकदम क्रिस्प टेस्टी बनी है।
तो इस तरीके से आप बना लीजिए और आप नॉन स्टिक में बिल्कुल मत बनाइएगा, अगर आपके पास लोहे का तवा है तो उस पर ही बनाइएगा। इसी तरीके से दूसरी भी हमने बेल ली है, इसी तरीके से इसको भी पानी हमने पीछे से लगा दिया है। और देखिए एक तरफ से सिक चुकी है तो हम दूसरी तरफ कैसे पता चलेगा कि एक तरफ सिक चुकी है, तो इसके लिए क्या होता है वो फूलने लगती है और धीरे धीरे और पक जाएगी। आप इस तरीके से सेकेंगे थोड़ा सा और पकने पक जाती है तब तक। तो बस देखिए दोनों तरफ से बढ़िया हमारी जो है नान सिक चुकी है। देखिए एकदम परफेक्ट हमारी इस तरीके से बनाएंगे, बहुत ही बढ़िया एकदम सॉफ्ट बढ़िया एकदम बनती हैं, आपको बहुत पसंद आएंगी। और देखिए हमारी जो है नान एकदम रेडी हो चुकी है बन के खाने के लिए। तो इसमें लगाएंगे बढ़िया देसी घी, आप चाहें तो इसमें बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए कितनी बढ़िया हमारी नान जो है तैयार हो चुकी है, एकदम मसालेदार नान हरे मटर की। तो हमने ये टमाटर की चटनी बना के रखी हुई थी, इसकी हम रेसिपी शेयर नहीं कर पाए हैं क्योंकि बहुत टाइम हो रहा था, तो हमने थोड़ा ज़्यादा वीडियो बड़ा भी हो जाता, इसलिए हमने इसकी रेसिपी शेयर नहीं की। और हमने एक कटोरी में ली है अमरूद की चटनी, क्योंकि अमरूद की चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है, इस समय सीजन भी है। तो देखिए कितनी भरी भरी हमारी नान एकदम रेडी है। देखिए कितनी बढ़िया एकदम अंदर से भी बढ़िया फीलिंग भरी हुई है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो बहुत बढ़िया लगेगी। देखिए कितनी बढ़िया, तो आप इस तरीके से झटपट से बना सकते हैं, घर में कुछ अलग और डिफरेंट बनाना चाहते हैं। पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।